गाइज अगर आपके पास वेबसाइट है और आप अपने वेबसाइट में अपने आर्टिकल को, अपने पेजेस को गूगल में टॉप टेन में रैंक करने चाहते हैं, तो उसके लिए गाइज सबसे पहले हमें अपने Keyword Research करना होता है। यानी कि गाइज हमें उन कीवर्ड पे काम करना होता है जिनका कंपटीशन लो एंड यहाँ पर उनका सर्च वॉल्यूम हाई होना चाहिए। तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए गाइज, यहाँ पे कुछ पेड एंड फ्री टूल है और आज मैं आपको बताने वाला हूँ top ten best keyword research tool जिनसे आप अपने आर्टिकल को गूगल में गाइज रैंक कर पाओगे। तो सबसे पहले गाइज यहाँ पर आता है आपका Semrush. Guys Semrush एक ऐसा Keyword tool है जिससे गाइज हम अपने वेबसाइट के लिए आर्टिकल को फाइंड कर सकते हैं एंड गाइज हम ये भी पता कर सकते हैं गाइज हमें कौन से कीवर्ड को गूगल में रैंक करना है। तो आपको गाइज गूगल में जाकर सर्च कर देना Semrush dot com and उसके बाद गाइज आपको यहाँ पे Keyword Research करना होगा। जैसे गाइज मैंने यहाँ पे डाला एसईओ एंड मैंने सर्च किया एंड सर्च करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे दिख रहा है कि एसईओ के जो हमारे कीवर्ड है उस पर यहाँ पे कितना सर्च वॉल्यूम है, उसका कितना यहाँ पे कीवर्ड डिफिकल्टी एंड उससे रिलेटेड गाइज आपको यहाँ पे बहुत सारे कीवर्ड मिल जाते हैं। जैसे गाइज मैं यहाँ पे व्यू ऑल कीवर्ड पे क्लिक करूंगा एंड क्लिक करने के बाद गाइज आपको अब यहाँ पे फाइंड करना होता है कि मुझे कौन से कीवर्ड पे काम करना है, कौन से कीवर्ड पे गाइज मैं गूगल में फर्स्ट पेज पर रैंक कर पाऊंगा। तो यहाँ पे गाइज सबसे अच्छा टूल है यहाँ पे कीवर्ड मैजिक टूल। अब आपको दिखाई दे रहा है गाइज यहाँ पे एसईओ से रिलेटेड जितने भी कीवर्ड है वो कीवर्ड की लिस्ट गाइज आपको यहाँ पे शो करती है एंड उनका गाइज यहाँ पे सर्च वॉल्यूम आपको मिलता है, ट्रेंड आपको मिलता है, केडी आपको मिलता है, सीपीसी आपको मिलता है एंड कॉम्पिटिशन गाइज आपको मिलता है। तो Keyword Research करने के लिए गाइज जो फर्स्ट टूल मैंने आपको बताई वो है गाइज यहाँ पे Semrush। तो आप गाइज इस टूल को बाई कर सकते हैं एंड गाइज आप यहाँ पे फ्री में भी यूज कर सकते हैं, यानी कि जितने हमें जरूरत है उतने तक गाइज आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। उसके बाद गाइज यहाँ पे सेकंड टूल आता है आपका Ubersugest. तो Ubersugest में भी गाइज जैसे आप देख पा रहे हैं कि मैंने यहाँ पे सर्च किया एसईओ एंड यहाँ पे आपको लैंग्वेज को सर्च करना है एंड आपको कंट्री को सर्च करना है, लोकेशन को, यानी कि हम अपने कीवर्ड को कौन से लोकेशन में टारगेट करने चाहते हैं। जैसे मैंने सर्च किया तो सर्च करने के बाद गाइज एसईओ के यहाँ पे आपको दिख रहा है सर्च वॉल्यूम, उसका SEO difficulty and paid difficulty and यहाँ पे सीपीसी आपको शो कर रहा है। एंड नीचे हम स्क्रॉल करेंगे तो एसईओ से रिलेटेड गाइज जितने भी और भी कीवर्ड है वो आपको यहाँ पे शो करते हैं एंड एसईओ से रिलेटेड जो भी टॉप टेन में गाइज गूगल में रैंक कर रहे हैं कीवर्ड या वेबसाइट वो भी गाइज आपको यहाँ पे शो करता है। तो सेकंड है गाइज यहाँ पे Ubersugest. उसके बाद गाइज यहाँ पे थर्ड आता है आपका मॉज, यानी कि Mozbar से भी गाइज हम अपने वेबसाइट के लिए Keyword Research कर सकते हैं, कीवर्ड हम देख सकते हैं। जैसे गाइज मैंने यहाँ पे सर्च किया एसईओ, तो एसईओ से रिलेटेड गाइज आपको यहाँ पे कीवर्ड शो कर रहा है एंड एसईओ जो कीवर्ड है उसका गाइज यहाँ पे आपको डिफिकल्टी दिखा रहा है, ऑर्गेनिक यहाँ पे सीटीआर, प्रायोरिटी गाइज आपको यहाँ पे शो कर रहा है एंड उनका सर्च वॉल्यूम भी गाइज आपको यहाँ पर शो करता है। तो आपको गाइज यहाँ पे Mozbar का भी आप यूज कर सकते हैं। उसके बाद गाइज यहाँ पे नेक्स्ट टूल आता है गाइज यहाँ पे गूगल एडवर्ड, यानी कि Google Keyword Planner. ये गाइज गूगल का ही फ्री टूल है, आप फ्री में अपने वेबसाइट के लिए अनलिमिटेड कीवर्ड गाइज यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। जैसे गाइज मैंने यहाँ पे सर्च किया एसईओ एंड एसईओ से रिलेटेड और भी जो भी कीवर्ड है वो आपको यहाँ पे शो करता है एंड उनका सर्च वॉल्यूम, उनका यहाँ पे कंपटीशन, उनका यहाँ पे टॉप बिट, यहाँ पे लो बिट, ये सारी चीजें गाइज आपको यहाँ पे Google Keyword Planner में गाइज आपको दिखने को मिल जाता है। तो फ्री में आप गाइज इस टूल को यहाँ पे यूज कर सकते हैं। उसके बाद गाइज यहाँ पे नेक्स्ट आता है आपका Google Trends. तो Google Trends से गाइज हम पता कर सकते हैं कि कौन से कीवर्ड अभी यहाँ पे ट्रेंड में चल रहा है। जैसे मैंने यहाँ पे सर्च किया SEO एंड सेकंड मैंने यहाँ पे किया कीवर्ड। तो अभी आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे जो सर्च वॉल्यूम सबसे ज्यादा वो किसमें, यहाँ पे SEO में। तो आपको क्या करना है, जब भी आप कीवर्ड फाइंड करते हैं तो आपको तीन या चार कीवर्ड को फाइंड करना है। उसके बाद Google Trends में आना है और यहाँ पे गाइस आपको तीनों चारों कीवर्ड को डाल देना है। जैसे फर्स्ट मैंने डाला SEO, उसके बाद डाला कीवर्ड और यहाँ पे गाइस मैं डाल देता हूँ वेबसाइट। तो अब यहाँ पे गाइस इन तीनों में से हम देखेंगे सबसे ज्यादा कौन सा ट्रेंड में चल रहा है। तो जैसे गाइस यहाँ पे नीचे आपको शो कर रहा है कि जो अभी चल रहा है वेबसाइट। तो आपको क्या करना है गाइस, जब आप keyword research कर देते हैं आपको तीन चार कीवर्ड निकाल के Google Trends में आना है और यहाँ पे उन तीन कीवर्ड में से आपको उस कीवर्ड पे काम करना है जिसपे सबसे ज्यादा गाइस यहाँ पे सर्च वॉल्यूम होगा, सबसे ज्यादा जो गाइस आज के टाइम पे ट्रेंड में चल रहा होगा। तो यहाँ पे लोकेशन भी है, कंट्री आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो सबसे ज्यादा गाइस सर्च हो रहा है ट्रेंड में चल रहा है वो चल रहा है गाइस यहाँ पे कीवर्ड वेबसाइट। तो Google Trends का भी गाइस आपको यूज करना है। उसके बाद गाइस यहाँ पे Ahrefs, तो Ahrefs का भी गाइस आप यहाँ पे keyword research करने के लिए काफी अच्छा टूल है। काफी लोग गाइस यहाँ पे Ahrefs tool का यूज करते हैं एंड गाइस यहाँ से भी हम कीवर्ड को फाइंड कर सकते हैं कि कौन से कीवर्ड पे हम यहाँ पे रैंक कर सकते हैं गूगल में। तो इससे भी आपका सर्च वॉल्यूम मिल जाता है, सीपीसी मिल जाता है, कंपटीशन मिल जाता है एंड आपको काफी सारी चीजें गाइस आपको इस टूल में भी दिखने को मिल जाता है। उसके बाद गाइस यहाँ पे नेक्स्ट टूल, तो गूगल में जाकर गाइस आपको सर्च करना है। सर्च करने के बाद गाइस जैसे मैंने यहाँ पे सर्च किया SEO, तो SEO से रिलेटेड जितने भी कीवर्ड है वो गाइस आपको यहाँ पे शो कर रहे हैं। जैसे यूट्यूब का ये है, बिंग का ये है, याहू का ये है, अमेज़न का ये है, विकीपीडिया का आपको यहाँ पे शो कर रहा है। तो ये सारे कीवर्ड गाइस आपको यहाँ पे शो कर रहा है। तो आपको जो भी आपका कीवर्ड है उस कीवर्ड को आपको यहाँ पे डाल देना है एंड उसके बाद गाइस आपको अलग अलग कीवर्ड यहाँ पर मिल जाते हैं। इन कीवर्ड का यूज गाइस आप टैग में भी कर सकते हैं कि यानी कि जो हमारा मेन कीवर्ड होता है उस कीवर्ड से रिलेटेड और भी कीवर्ड है, इनको आपको आर्टिकल में यूज करना है, पेजेस में यूज करना है एंड गाइस आप टैग में भी यूज कर सकते हैं। उसके बाद गाइस यहाँ पे है KWFinder.com। तो इस टूल को यूज करने के लिए गाइस सबसे पहले आपको साइन अप करना होगा एंड साइन अप करने के बाद गाइस आपको काफी सारे कीवर्ड आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, उनका सर्च वॉल्यूम आपको मिलता है, उनका एवरेज आपको मिलता है, उनका सीपीसी आपको मिल जाता है एंड उनका आपको यहाँ पे कीवर्ड डिफिकल्टी गाइस मिल जाता है। तो इस टूल का भी गाइस आप यूज कर सकते हैं। उसके बाद गाइस यहाँ पे है KeywordTool.io। तो ये टूल गाइस आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। आपको गाइस फ्री में इस टूल के रिलेटेड काफी सारे कीवर्ड मिल जाते हैं। जैसे गाइस मैंने यहाँ पे सर्च किया SEO एंड SEO से रिलेटेड गाइस आप देख पा रहे हैं कि बहुत सारे कीवर्ड आपको मिल जाते हैं। तो इन कीवर्ड का यूज गाइस आप डिस्क्रिप्शन में कर सकते हैं, आर्टिकल में कर सकते हैं, पेजेस में कर सकते हैं एंड यहाँ पे टैग में भी कर सकते हैं। और गाइस अगर आप इस टूल को बाय करोगे तो गाइस आपको यहाँ पे इनका सर्च वॉल्यूम मिल जाता है, कंपटीशन मिल जाता है, सीपीसी मिल जाता है एंड गाइस यहाँ पे ट्रेंड्स आपको मिल जाता है। इस टूल का भी गाइस आप यूज कर सकते हैं गूगल के लिए, यूट्यूब के लिए, बिंग के लिए, अमेजॉन के लिए, इंस्टाग्राम के लिए, ट्विटर के लिए, पिंटरेस्ट के लिए, तो सभी के लिए गाइस आप इस टूल का भी यूज कर सकते हैं। उसके बाद गाइस यहाँ पे लास्ट टूल आता है आपका Keywords Everywhere. तो इस टूल का भी यूज गाइस आप कर सकते हैं। इस टूल में भी गाइस आपको एसईओ से रिलेटेड कीवर्ड आपको मिल जाता है, यानी कि उनका सर्च वॉल्यूम, सीपीसी, कंपटीशन, तो ये सारे चीजें गाइस आपको मिल जाता है। तो ये top ten best keyword research for SEO के लिए है गाइस। आप इन टूलों को यूज कीजिएगा एंड अपने वेबसाइट के लिए, अपने आर्टिकल के लिए कीवर्ड को फाइंड कीजिएगा। वही कीवर्ड गाइस आपको फाइंड करना है जिस कीवर्ड में गाइस कंपटीशन बिल्कुल लो होगा एंड सर्च वॉल्यूम गाइस सबसे ज्यादा होगा, ताकि गाइस गूगल में रैंक हो और हमें गाइस ट्रैफिक मिले। तो अपने वेबसाइट में आर्टिकल को फाइंड करने के लिए सबसे पहले गाइस आपको keyword research करना होगा। तो ये टॉप टेन बेस्ट टूल मैंने आपको बता दिया, इन टूलों का यूज कीजिएगा। मेन कीवर्ड से रिलेटेड जो और भी कीवर्ड है उनको आर्टिकल में यूज कीजिएगा, हेडिंग यूज कीजिएगा, एच वन से एच सिक्स का यूज कीजिएगा, टैग यूज कीजिएगा एंड उसके बाद गाइस अपने आर्टिकल को गूगल में रैंक कीजिएगा। तो गाइस मुझे लगता है कि आप लोगों के समझ में आ गया होगा कि ये top ten best SEO tool कौन कौन से है जिनका आपका यूज करना है। और गाइस अगर आपका कोई भी डाउट है आप कमेंट कीजिएगा एंड इंस्टाग्राम पे जाकर भी आप गाइस डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं। और गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना है और लाइक के साथ साथ गाइस आपको चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना है। एंड गाइस फिर मिलेंगे हम एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गाइस आपको अपना ध्यान रखना है। जय हिंद, वंदे मातरम।